भूपाल के एलन सिटी ग्रूप ने 24 वा स्थापना दिवस एवं कल्चूरी गौरव अभिननन समारों का आयोजन किया जिसमें कलार समाज के वरिष्ट लोग और नवनिर्वाचित महापौल पार्षत के साथ नई प्रतिवाओं का सम्मान किया गया इस दोरान एलन सिटी ग्रूप के स्थापक जैनारा एंट चौक से ने कहा कि है सबी कलार समाज के लोगों का सम्मान समारों है आयोजन के माध्यम से कलार समाज का सम्मान गौरव का विश्य है एलन सिटी ग्रूप ने 24 वा स्थापना दिवस एवं कल्चूरी गौरव अभिनन समारों का योजन किया इस मौके पर चिकित्सा शिक्षामंत्री विश्वास सारंग मुखी अतिती भूपाल महापौर मालती राय विदायक रामेश्वर शर्मा विशिष्ट अतिती के तौर पर मौजूद रहे कल्चुरी सम्मान समारों में प्रदेश के विबिन जिलों से मैं मेडयल इया था था तब कलार समाजन मुझे प्रोचाहन दिया था कि आप नाशनल में मेडल आईये तो मुझे काफी प्रोचाहन मिला उससे और ऑग़ बढ़िया तो मैं काफी कुष विए इसे कारइकरम बच्चों की लिए कि अँछा प्लाटफोifs प्रोग करते हैं जह करें और फैमिली के साथ टाइम बिताईए और एक्सिल आप जिसमें भी फील्ड में भी है हां मैं वर्ल चांपियंशिप खेलने जा रही हूं एजब्ट में जो कि next month है और वो अभी इस साल का मेरा सबसे बड़ा competition होगा मैं बहुत गौरवानवित महसूस कर रही हूँ कि वरिष्ट नागरिकमंच कलारत समाज बोपाल ने जो यह आयोजन रखा है इससे हमारे समाज में जो नई प्रतिभाएं आ रही हैं जो हमारे समाज का गौरव बढ़ा रही है उनको एक बहुत प्रोटसाहन मिलेगा और हमारे ज़्यादा सम्मान की नजरों से देखती हूं कि यह जो प्रोग्राम आयोजित किया गया है इससे सभी पारशदगनों को विद्यार्थियों को आगे उनके उज्वल भविश्य के लिए बहुत प्रोटसान मिलेगा इस मौके पर एलन सिटी ग्रूप के संस्थापक जन आरे चौक से ने कहा कि यहाँ आयोजण कलार समाज की प्रतिवा को सम्माने के लिए रखा गया है कलार समाज आगे बढ़े और समाज में अपना नया स्थान बनाए उन्होंने बताया कि एलन सिटी समू हमेशा कलार समाज को आगे बढ़ने में मदद करता आया है आगे भी इसी शमयाज को काम कियी विशाज सारग की उनों ने कहा कि ऐसे समाज के लोगों को आगे बढ़ने का मौका मिलता है इस मौके पर विधायक रामिशव शर्मा ने लांसी टीग्रूप की जम कर तारिफ फी और कहा है केवल कल्चूरी समाज का कारिक्रम नहीं बल्कि पूरे हिंदूओं का कारिक्रम है उन्होंने संस्थापक जैनार और चौकसे के कार्यों की भी चरहना की बरिश नागरिक मंच कलार समाज भॉपाल द्वार उनके इस्थापना दिवस पर आज पूरे प्रदेश के जितने भी निर्वाचित, पारसत, महापौर, जिलाद्याक उनके संबान के लिए एकारकम प्रजित किया गया है उसके साथ साथ प्रतिवावान चात्रों का उने बजुर्ग हस्तियों का और बोतपूर बरिश नागरिक मंच के अध्यक्षों का सबके स्वागत का कारकम रखा गया यह स्वागत का उद्देश मात इतना है कि हम समाज के उन लोगों को जो नोंने समाज में कुछ अपनी सहवाय दी है या समाज को कुछ नाम दिया है हम उनको समानित कर सके हैं यह हमारे लिए बहुत गवरों की बात है कल्चुरी समाज हमेशा ऐसा प्रयास करता रहा है कि वो अपने सांसांत समाज के सांसांत अन्य समाज को भी आगे बढ़ाने में प्रयास रहता है और कल्चुरी समाज में विस्षिस्ता यह है, कि वो सबको साथ लेके चलता है, यह कलार समाज के विस्षिस्ता है। व्यक्तियों को कि होसला अवजाही करते हैं जिन्होंने समाज में विशिष्ट इस्थान पाया है आज सभी जनप्रति निदियों का सम्मान हुआ और ये भी संकल्प लिया गया कि सभी जनप्रति निदि चाहे वो किसी भी विचार से हो इस मध्यपदेश के सौनिम मध्यपदेश बनाने के काम में सभी लोग लगेंगे और हम सम मिलकर इस देश को बड़ा देश बनाए इसका संकल्प लेगे आप देख रहे हैं दखल न्यूल